अगर मेरे पास ऐसा होता ऐसा होता आज पहली बार दिल की बात की है।
दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल से काफ़ी लंबे समय से जुड़े हैं और हमारे वीडियोस को फॉलो करते आ रहे हैं तो आप ये बात ज़रूर जानते होंगे कि हमने अपने इस चैनल की शुरुआत ही Mithun Chakraborty से की थी और इस चैनल का जो पहला वीडियो है वो हमने Mithun Chakraborty की पूरी जर्नी के ऊपर बनाया था कि आखिर कैसे Mithun Chakraborty पहले नक्सलवादी थे, बाद में वो बॉलीवुड में आए और यहाँ पर आकर उन्हें नेशनल अवार्ड भी मिला। लेकिन इसके बाद भी उन्हें कई सालों तक फिल्में नहीं मिली। उनके काले रंग की वजह से कई लोगों ने उन्हें क्रिटिसाइज किया, लेकिन मिथुन दा यहाँ पर जमे रहे और आगे चलकर उन्होंने अमिताभ बच्चन जैसे सुपरस्टार के सामने भी अपना इतना बड़ा फैन बेस बनाया।
दिल तेरे नाम से धड़कता।
I one love for you three.
यहाँ तक कि नब्बे के दशक में एक समय ऐसा भी आया जब अमिताभ बच्चन की फिल्में भी नहीं चल पा रही थीं, जिसकी वजह से अमिताभ बच्चन ने भी लगभग एक पाँच साल लंबा ब्रेक लिया था। लेकिन Mithun Chakraborty काफ़ी दूरदर्शी थे। उन्हें पहले ही इस बात का अंदाज़ा हो गया था कि इस समय बॉलीवुड में यहाँ पर बहुत सारे नए एक्टर्स आ रहे हैं और उन्हें कुछ नया ट्राई करना चाहिए। और इसी को ध्यान में रखते हुए लगभग उन्नीस सौ तिरानवे और चौरानवे के आसपास Mithun Chakraborty बॉलीवुड को छोड़कर ऊटी जाकर शिफ्ट हो गए, जहां पर सबसे पहले उन्होंने अपने होटल द मोनार्क को एस्टेब्लिश किया और वहां पर उन्होंने फिल्में करना शुरू कर दी, क्योंकि ये वो समय था जब ज़्यादातर फिल्मों की शूटिंग ऊटी में ही होती थी। चलो पूरी फिल्म की शूटिंग ऊटी में ना सही, लेकिन फिर भी लगभग हर एक फिल्म का कोई ना कोई गाना ऊटी में जरूर फिल्माया जाता था। और उस समय मिथुन दा अपने पूरे परिवार के साथ में परमानेंट ऊटी में ही शिफ्ट हो गए थे। इस वजह से उनके साथ में बहुत सारे नए डायरेक्टर्स को और प्रोड्यूसर्स को काम करने का मौका मिला। ये वो समय था जब Mithun Chakraborty लगभग 30 से 35 दिनों में एक फिल्म की शूटिंग कंप्लीट कर देते थे और उस समय उनकी टारगेट ऑडियंस भी बड़े शहर नहीं, छोटे शहर और गांव की ऑडियंस होती थी। तो हमारे इस चैनल पर मिथुन दा के बहुत सारे डाई हार्ड फैंस जुड़े हुए हैं और हम भी समय समय पर मिथुन दा की ऐसी बहुत सारी फिल्मों के वीडियोस आपके लिए लेकर आते ही रहते हैं। हालांकि इसके लिए हमें समय समय पर बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज भी किया जाता है। यहाँ तक कि बहुत सारे लोग तो ये बोलते हैं कि क्या सर आप मिथुन दा की बी ग्रेड फिल्मों के वीडियो बनाने में लगे हुए हो। और आज भले ही लोग इन फिल्मों का मजाक बनाते हों, लेकिन ये फिल्में आज भी मिथुन दा के डाई हार्ड फैंस के लिए किसी इमोशंस से कम नहीं हैं।
आपकी दोस्ती से डरता हूँ।
तो उनकी भावनाओं को ध्यान में रखते हुए हम उनके लिए समय-समय पर मिथुन दा की फिल्मों के वीडियोज लेकर आते ही रहते हैं। तो आज के अपने इस वीडियो में हम मिथुन दा की साल उन्नीस सौ तिरानवे में आई फिल्म tadipaar के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि 17 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को रिलीज हुई थी और उस समय फिल्म का एक गाना आज पहली बार दिल की बात की है बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ था।
आज पहली बार दिल की बात की है।
यहाँ तक कि आज भी इस गाने को कुमार सानू के द्वारा नब्बे के दशक में गाए गए कुछ बेहतरीन गानों में गिना जाता है। और ये मेरा भी बहुत ही पर्सनल फेवरेट गाना है और इसको मैंने ना जाने कितनी बार रिपीट मोड पर सुना होगा। फ़िल्म तड़ी पार में हमें Mithun Chakraborty के अलावा pooja bhatt, अनुपम खेर, अवतार गिल, गुलशन ग्रोवर और टीकू तलसानिया नज़र आए थे। इसके अलावा जूही चावला और सदाशिव अमरापुरकर हमें स्पेशल अपीयरेंस में नज़र आए थे। यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि फ़िल्म तड़ीपार 17 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को रिलीज़ हुई थी और सेम इसी दिन Mithun Chakraborty की एक और फ़िल्म shatranj भी रिलीज़ हुई थी और उस समय इन दोनों ही फ़िल्मों के बीच में clash हुआ था। हालाँकि उस समय ऑडियंस के बीच में मिथुन दा का क्रेज बहुत ज़्यादा था। इस वजह से उस समय उनकी इन दोनों ही फ़िल्मों के clash होने के बावजूद भी ये दोनों ही फ़िल्में ठीक ठाक चली थीं और उस समय एक ही दिन रिलीज़ हुई इन दोनों ही फ़िल्मों में Mithun Chakraborty के अलावा हमें जूही चावला और गैविन पैकर्ड भी नज़र आए थे। तड़ीपार की कहानी और डायलॉग्स लिखे थे रॉबिन भट्ट और जावेद सिद्दीकी ने और इसका डायरेक्शन किया था Mahesh Bhatt ने, जो कि बॉलीवुड के एक जाने माने डायरेक्टर हैं और इसके पहले वो सारांश, आशिकी, दिल है कि मानता नहीं और सड़क जैसी बेहतरीन फ़िल्में बना चुके थे। और फ़िल्म तड़ीपार Mahesh Bhatt की मिथुन दा के साथ में आई पहली फ़िल्म थी। इसके बाद आगे चलकर इन दोनों ने साथ में एक बार और फ़िल्म नाराज़ में काम किया था। फ़िल्म तड़ीपार को मुकेश भट्ट ने विशेष फिल्म्स के बैनर तले प्रोड्यूस किया था और इसका बेहतरीन म्यूज़िक कंपोज किया था नदीम और श्रवण की जोड़ी ने। और ये वो समय था जब नदीम श्रवण का नाम अगर किसी ऑडियो कैसेट के ऊपर होता था तो ऑडियंस पहले ही इस बात का अंदाज़ा लगा लेती थी कि इसके गाने सुपर डुपर hit होंगे।
ख्वाब आँखों में बसाने।
तो कुछ वैसा ही उस समय तड़ीपार का म्यूज़िक एल्बम भी था, जहां इसके कुछ गाने तो उस समय लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किए थे। टिप्स कैसेट्स के बैनर तले इसकी ऑडियो कैसेट को रिलीज़ किया गया था और इसमें टोटल आठ गाने रखे गए थे। फ़िल्म के ये गाने थे, आज पहली बार दिल की बात की है, अगर मेरे पास पैसा होता, ओ सैया, बिखरी जुल्फों को सजाने, प्यार का पहला साल है, आपकी दुश्मनी कबूल और ये ज़िंदगी कभी कभी। इनमें से फ़िल्म का एक गाना आज पहली बार दिल की बात की है तो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ था। इस गाने का अगर आप वीडियो सॉन्ग भी देखेंगे तो ये बिल्कुल एक ड्रीम सीक्वेंस के जैसा लगता है। गानों के लिरिक्स लिखे थे समीर ने और इन गानों में आवाज़ें थीं कुमार सानू, अलका याग्निक, साधना सरगम, एस पी बाला सुब्रमण्यम और विनोद राठौड़ की। फ़िल्म तड़ीपार में pooja bhatt के साथ में Mithun Chakraborty की जोड़ी बहुत ही खूबसूरत लगी थी। एक नज़र डालें इसके बजट और बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन के ऊपर तो फ़िल्म का बजट रखा गया था लगभग एक करोड़ पचहत्तर लाख रुपए और उस समय इंडिया में इसने कलेक्शन किया था लगभग दो करोड़ तीस लाख रुपए और वर्ल्ड वाइड में लगभग चार करोड़ छत्तीस लाख रुपए का कलेक्शन किया था। और ये साल उन्नीस सौ तिरानवे में आई एक एवरेज फ़िल्म साबित हुई थी, जिसको लगभग 145 स्क्रीन्स पर रिलीज़ किया गया था और इसको सिनेमा घरों में देखने के लिए लगभग सैंतालीस लाख बावन हज़ार लोग आए थे। और ये फ़िल्म इस साल पैसे कमाने के मामले में उनतीसवें नंबर पर रही थी। साल उन्नीस सौ की अगर टॉप फाइव फ़िल्मों के ऊपर एक नज़र डालें तो इसमें पहले नंबर पर थी आँखें, दूसरे नंबर पर थी खलनायक, तीसरे नंबर पर थी बाजीगर, चौथे नंबर पर थी तिरंगा और पाँचवें नंबर पर थी डर। फ़िल्म तड़ीपार को आईएमडीबी पर 4.8 आउट ऑफ़ 10 रेटिंग मिली हुई है। फ़िल्म तड़ीपार यूट्यूब पर अवेलेबल नहीं है और ना ही ये किसी मेजर ओटीटी प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स या अमेजन प्राइम पर अवेलेबल है। और जहाँ तक मुझे पता है कि इसको मैंने टीवी पर भी आते हुए कभी नहीं देखा है। अब इसके पीछे आखिर रीजन क्या है, ये एग्जैक्ट मुझे पता नहीं है। इस वजह से शायद आप में से भी बहुत सारे लोगों ने ये फ़िल्म नहीं देखी होगी, या अगर देखी भी होगी तो बहुत पहले सीडी या डीवीडी पर ही देखी होगी। मुझे याद है मैंने ये फ़िल्म डीवीडी पर अपने गाँव में देखी थी। एक्चुअली डायरेक्टर महेश भट्ट काफ़ी पहले से ही मिथुंदा के साथ में एक फ़िल्म बनाने के बारे में प्लान कर रहे थे। ये लगभग लेट एटीज़ की बात है, जिस समय मिथुंदा बहुत सारी फ़िल्में लाइन से कर रहे थे। इस वजह से उस समय मिथुंदा की डेट्स की काफ़ी प्रॉब्लम थी और महेश भट्ट और मिथुंदा साथ में कोई फ़िल्म नहीं कर पाए थे। और आगे चलकर फाइनली इन दोनों ने साथ में तीन फ़िल्मों में काम करने का डिसाइड किया, जिनमें से पहली फ़िल्म थी तड़ीपार, दूसरी फ़िल्म थी नाराज़ और तीसरी फ़िल्म कभी बन ही नहीं पाई। एक्चुअली उस समय मिथुंदा महेश भट्ट की इन दोनों ही फ़िल्मों में काम करने के बाद ऊटी जाकर शिफ्ट हो गए थे और वहाँ पर तो उन्होंने लाइन से और भी बहुत सारी फ़िल्में साइन कर ली और वो मुंबई आने के लिए दोबारा तैयार ही नहीं हुए और इस कसमकस में इन दोनों की ये तीसरी फ़िल्म कभी बन ही नहीं पाई। महेश भट्ट के पास में जब फ़िल्म तड़ी पार की कहानी आई, तब वो इसको युद्धपथ के नाम से बनाने के बारे में प्लान कर रहे थे। लेकिन एक्चुअली उस समय युद्धपथ के नाम से एक और फ़िल्म बन रही थी, जो लगभग आधे से ज़्यादा कंप्लीट भी हो गई थी। इसमें सुदेश बैरी, सिद्धार्थ रे और मोहनीश बहल जैसे एक्टर्स नज़र आ रहे थे। इस वजह से महेश भट्ट ने इसका नाम युद्धपथ न रख के इसका नाम तड़ी पार रखा था। और जैसा कि महेश भट्ट की ज़्यादातर फ़िल्मों की कहानी किसी न किसी हॉलीवुड फ़िल्म से इंस्पायर्ड होती थी तो फ़िल्म तड़ी पार की कहानी भी काफ़ी हद तक एक इंग्लिश फ़िल्म रोमन हॉलीडे से इंस्पायर्ड थी। बस महेश भट्ट ने यहाँ पर थोड़ी इसके कैरेक्टर्स में बदलाव किया था, जहाँ इस इंग्लिश फ़िल्म में जो मिथुन चक्रवर्ती वाला कैरेक्टर होता है, वो एक रिपोर्टर होता है। लेकिन महेश भट्ट ने अपनी फ़िल्म में मिथुन चक्रवर्ती को एक तड़ीपार के तौर पर दिखाया था। और बाकी फ़िल्म तड़ीपार की ये जो बेसिक थीम है, ये पूरी की पूरी इसी से ली गई थी। यहाँ तक कि फ़िल्म तड़ीपार के कुछ सीन देखते टाइम पर हमें महेश भट्ट की पिछली फ़िल्म दिल है कि मानता नहीं के भी बहुत सारे सीन्स की याद आ जाती है, जिसमें भी ऐसे ही pooja bhatt होती हैं, वो अपने घर से भागती हैं और बाद में हीरो को मिलती हैं वगैरह वगैरह। इसके अलावा फ़िल्म तड़ीपार के बिल्कुल ही स्टार्टिंग सीन में हमें महेश भट्ट की पिछली फ़िल्म सड़क में नज़र आने वाले विलेन सदाशिव अमरापुरकर और गैविन पैकर्ड भी स्पेशल अपीयरेंस में नज़र आए थे। एक्चुअली फ़िल्म तड़ीपार में मिथुन चक्रवर्ती का ये ड्रीम सीक्वेंस था और सदाशिव अमरापुरकर इसमें हमें अपने वही महारानी वाले लुक में नज़र आए थे।
जो किरदार उन्होंने महेश भट्ट की ही पिछली साल उन्नीस सौ इक्यानवे में आई फ़िल्म सड़क में निभाया था। इसके अलावा पहले फ़िल्म तड़ीपार में अक्षय कुमार के लिए भी एक किरदार लिखा गया था। पहले ये किरदार फ़िल्म तड़ीपार में Mithun Chakraborty के एक दोस्त के तौर पर दिखाया जाना था। उस समय अक्षय कुमार भी फ़िल्मों में नए नए आए ही थे और उन्हें जैसे ही ये रोल ऑफ़र हुआ तो वो तुरंत इसमें काम करने के लिए तैयार भी हो गए थे। हालाँकि उन्हें पता था कि ये किरदार काफ़ी छोटा है और इसका बस एक छोटा सा स्पेशल अपीयरेंस बस होगा। लेकिन आगे चलकर महेश भट्ट को ऐसा लगा कि शायद ये किरदार फ़िल्म में थोड़ी ज़बरदस्ती टाइप लग रहा है और इसके पहले ही वो सदा से अमरापुरकर, गैबिन पैकर्ड और जूही चावला को स्पेशल अपीयरेंस में दिखा चुके हैं और उन्होंने इसको फ़िल्म से हटा दिया और अक्षय कुमार हमें Mithun Chakraborty के साथ इसमें नज़र नहीं आ पाए। इसके अलावा इसमें हमें विक्रम गोखले भी नज़र आए थे, जो कि ज़्यादातर फ़िल्मों में हमें पॉजिटिव रोल्स में नज़र आते थे। लेकिन फ़िल्म तड़ीपार में विक्रम गोखले हमें नेगेटिव रोल में नज़र आए थे। बात करें फ़िल्म की शूटिंग लोकेशंस की तो इसके ज़्यादातर सीन मुंबई और उसके आसपास के लोकेशंस पर ही फिल्माए गए हैं। हालाँकि इसके कुछ सीन गोवा में भी फिल्माए गए हैं और फ़िल्म का एक गाना ऊटी में भी फिल्माया गया है। जैसे फ़िल्म का एक बहुत ही पॉपुलर गाना था, अगर मेरे पास पैसा होता, इस गाने को मुंबई के बलार्ड स्टेट में फिल्माया गया है, जहाँ पर इस जगह को आप देख सकते हैं। एक्चुअली ये मुंबई की बहुत ही फ़ेमस जगह है, जहाँ पर बहुत सारी फ़िल्मों की शूटिंग हो चुकी है। जैसे अमिताभ बच्चन की फ़िल्म दीवार हो या उनकी फ़िल्म अग्निपथ में दिखाया गया ये सीन हो, ये सारे सीन बिल्कुल यहीं पर फिल्माए गए हैं, जहाँ पर फ़िल्म तड़ीपार के इस गाने को शूट किया गया है। इसके अलावा फ़िल्म शहंशाह का ये टाइटल सॉन्ग भी आपको याद होगा, उसको भी सेम इसी लोकेशन पर फिल्माया गया है। इसके अलावा इसके कई सीन कर्नाटका में मैसूर के पास में मेलुकोट कल्याणी में शूट किए गए हैं, जहां बहुत ही खूबसूरत लोकेशंस हैं और यहां पर इसके पहले राजा हिंदुस्तानी और दामिनी जैसी फ़िल्मों के गाने भी शूट हुए हैं। फ़िल्म तड़ीपार के जिस सीन में Mithun Chakraborty pooja bhatt को भगाकर लाते हैं और उनके ऊपर अटैक होता है, तो ये सारे सीन यहाँ पर ही शूट हुए हैं। इसके अलावा इसमें pooja bhatt की जो हमें बड़ी सी हवेली देखने के लिए मिलती है, वो कर्नाटका मैसूर का ललिता महल पैलेस है और ये हवेली हमें बहुत सारी फ़िल्मों में देखने के लिए मिली है। जैसे कि अमिताभ बच्चन की फ़िल्म मर्द में और केजीएफ में हमें यही ललिता महल पैलेस देखने के लिए मिलता है। उस समय अक्सर गांव में और छोटे शहरों में लाइट की कटौती भी बहुत ज़्यादा होती थी और उस समय गांव में गर्मियों के समय में रेडियो पर गाने सुनना बहुत अच्छा ऑप्शन था। कुमार सानू की आवाज़ में वो मेलोडी है, वो जादू है जो आज भी आपको उसी दौर में वापस ले जाता है। खासकर से इस गाने को आपने बहुत सारे लोगों की शादी की वीडियो कैसेट में भी देखा होगा। फ़िल्म से जुड़े unknown facts बस इतने ही हैं, लेकिन मेरी फ़िल्म से जुड़ी एक बहुत ही पर्सनल मेमोरी है। मुझे बहुत अच्छे से याद है कि हम चार पांच दोस्त उस समय मिथुनदा की बहुत सारी फ़िल्में बिल्कुल बैक टू बैक देखा करते थे, जिनमें से ज़्यादातर फ़िल्मों में मिथुनदा के कैरेक्टर का नाम शंकर हुआ करता था और फ़िल्म तड़ीपार में भी उनके किरदार का नाम शंकर ही था। और मुझे मिथुनदा बहुत ज़्यादा पसंद थे और मैं देखता था कि ज़्यादातर फ़िल्मों में उनका नाम शंकर ही रखा जाता है। और हम चार पांच दोस्त उनकी फ़िल्में देखने के बाद फ़िल्म के बारे में घंटों बातें किया करते थे।
उस समय मुझे मेरा जो नाम है सत्य विजय वो काफ़ी बड़ा लगता था और काफ़ी अजीबो गरीब लगता था। और एक दिन तो मैं mithun da ki film देखने के बाद अपने घर गया और वहाँ पर मैंने सबसे बोला कि मैं अपना नाम बदलना चाहता हूँ। एक्चुअली मुझे याद है कि मेरे घर पर कोई फंक्शन था और काफ़ी लोग वहाँ पर आए हुए थे। और अपने घर पहुँचने के बाद मैंने जैसे ही बोला कि मुझे अपना नाम बदलना है तो सारे लोग मुझे देखने लगे। तो उस समय मुझसे किसी ने पूछा कि तुम्हें अपना नाम क्या रखना है, तो मैंने बोला कि मुझे अपना नाम शंकर रखना है। और वहाँ पर जैसे ही मैंने थोड़ी गुस्से में एटीट्यूड के साथ में अपना नाम शंकर बोला तो वहाँ पर खड़े बहुत सारे लोग जोर जोर से हंसने लगे। और उस समय वहाँ पर बहुत सारे लोगों को हंसते हुए देखकर थोड़ी देर के लिए तो मुझे समझ में नहीं आया कि आखिर ये लोग क्यों हंस रहे हैं। हालांकि थोड़ी देर बाद मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि ये नाम काफ़ी बड़े लोगों के ऊपर सूट करता है और ऐसे बच्चों का नाम ये कोई नहीं रखता है। और उस समय मुझे थोड़ी ऑकवर्ड लगा और मैं तुरंत वहाँ से भाग गया। हालांकि बाद में जब मैं थोड़ी बड़ा हुआ, थोड़ी समझ आई, तब मुझे पता चला कि आखिर वो लोग क्यों हंस रहे थे। और आज भी जब मैं बचपन की इस घटना को याद करता हूँ और जिस एटीट्यूड में मैंने घर वालों से बोला था कि मुझे मेरा नाम बदलकर शंकर रखना है, ये सोचते सोचते मुझे आज भी हंसी आने लगती है। तो दोस्तों, ये तो बात हुई मेरे साथ बचपन में हुए इस इंसिडेंट की और फिल्म tadipaar से जुड़े बहुत सारे unknown facts की। मुझे ये फिल्म तो ठीक ठाक लगी थी, लेकिन फिल्म का एक गाना आज पहली बार दिल की बात की है मेरा पर्सनल फेवरेट सॉन्ग है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, मेरी मेहनत आपको पसंद आई हो, तो उसको प्लीज़ लाइक करके मुझे इस बात का जवाब जरूर दीजिए। और अगर आपकी भी उस समय इन फिल्मों से जुड़ी हुई कुछ यादें हैं तो हमारे साथ जरूर शेयर कीजिए। और अगर इस फिल्म को उस समय आप में से किसी ने सिनेमा घर में देखा हो तो हमें सिनेमा घर का नाम और शहर का नाम भी जरूर बताना। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में कुछ और ऐसे ही इंटरेस्टिंग और रोचक बातों के साथ।